चो स्टरी टाइम 11 में आपका बहुत बहुत सभागत है चोले स्टार्ट करते हैं निम्न में से किस पदार्थ का पाचन होने पर एमेनो अमले बनता है बच्छो इसका सही आंसर होगा ओप्शन नमबर डी प्रोटीन चले आगे बढ़ते हैं दूद में मिलने वाला केसीन है वसा बी कार्पोहेड़िट सी प्रोटीन या फिर डी बैक्टिरिया बच्छो इसका सही आंसर होगा दूद मिलने वाला केसीन क्या है प्रोटीन अगला देखते हैं निम्न में कौन रेशेदार प्रोटीन है option a collagen, b globulin, c hemoglobin या fit d इन में से कोई नहीं बचो इसका सही आंसर होगा collagen तो ratio दार protein collagen को कहा गया वह protein जो carbohydrate को जोड़ती है a lecithoprotein, b glycoprotein, c lipoprotein या fit d धात्वी protein बचो इसका सही आंसर होगा c lipoprotein आगे पढ़ते हैं DNA दिगुडन में उपयोग होने वाला enzyme है a RNA polymerase, b DNA endonuclease, c exonuclease या fit dna, d option dna polymerase इसका सही आंसर होगा option number d, dna polymerase चले आगे पढ़ते हैं dna का दिगुडन कहलाता है option number a transcription, option number b translation, option number c replication या फिर option number d, transduction बच्चो उसका सही आंसर होगा option number c replication आगे बढ़ेंगे, समस्त कोशिकों में उर्जा विन्यामक का काम करने वाला उच्च उर्जावाहक nucleotide होता है AMP, option number a, b, option number b, ATP, option number c, NAD, या option number d, FAD बच्चो उसका सही आंसर होगा option number b, ATP, जिसका फुल फॉर्म है adenosine triphosphate आगे देखते हैं, चक्रिक adenosine monophosphate के अडू कहाँ पाये जाते हैं option number a, कोशिका कला में, option number b, कोशिकाओं के cytosol में option number c, कोशिका कला की बाहरी सता पर, या option number d, केंदरक में बच्चो उसका सही आंसर होगा option number b, कोशिकाओं के cytosol में चले, आगे बढ़ते हैं, amino amino, अमलो, proteins, तथा यूरिया के अडूआ में उपस्थित nitrogenary, क्रियात्मक समू होता है option number a, CHO, option number b, COOH, option number c, CH3, या option number d, NH2 इसका सही आंसर होगा, option number d, NH2 एमिनो अमलो का क्रियात्मक समू होता है ठीक, amino अमलो, proteins और यूरिया के अडूआ में उपस्थित nitrogenary, क्रियात्मक समू क्या होता है, NH2 आगे बढ़ते हैं, monosacride के अडू, बहुली करण के समय, किस बंद के द्वारा एक दूसरे से जुडते हैं option number a, glycosidic bond, option number b, ester bond, option number c, peptide bond, या option number d, phosphoester bond बच्चों, इसका सही आंसर होगा, option number a, glycosidic bond चलिए आगे देखिए, वसी अमलों के अडूओं में क्रियात्मक समू होते हैं option number a, COOH तथा OH, b, option number b, OH तथा CS3, option number c, CS3 तथा COOH, या option number d, इन में से कोई नहीं तो बच्चों, वसी अमलों के अडूओं में क्रियात्मक समू होते हैं, इसका सही आंसर होगा, option number c, option number c, CS3 तथा COOH कोशिकाओं में, फास्फोल एपिट की प्रमुख भूमी का किसमे होती हैं, option number a, जियू कलाओं की मूल संगरशना में, या option number b, उपापची अभिक्रियाओं का उत्प्रेड, option number c, कोशिका संकुचन, या option number d, कोशिका द्रव्वे में, सौल, जेल, परिवर्तर तो बच्चों, इसका सही answer दीजे, सही answer होगा, आपका option number a, option number a, क्या है, जियू कलाओं की मूल संगरशना चले, आगे बढ़ेंगे, जैविक अड़ों में, सबसे अधिक अलंकृत अड़ू किसका होता है, option number a, trichlisrite, option number b, phasfolipid, या option number c, cholesterol, या option number d, vitamin d बच्चों, इसका सही answer होगा, option number c, cholesterol आगे देखिए, प्रोटीन कोया नाम किसने दिया, option number a, बर्जीलियस, b, option, मूल्डर, या फिर c, option, a, और b, दोनो, या d, आप्शन, इनमें से कोई नहीं तो बच्चों, प्रोटीन का नाम दिया था, वर्जीलियस ने भी दिया था, और किसने दिया था, मूल्डर ने भी दिया था, इसलिए सही answer हो जाएगा, option number c, a, और b, दोनो चलिए, आगे बढ़ेंगे, प्रोटीन साड़ों में प्रियोक्त, एमिनो एसिट में अनावश्यक और आवश्यक एमिनो एसिट की संख्या क्रमशा होती है, ये बहुत ही important question है, और चलिए बताएए, इसका answer क्या होगा, option number a, पहले options देख लीजे, option number a है 10 और 10, b है 8 और 12, c है 15 और 5, या फिड़ी है 12 और 8, बच्चोस का सही answer होगा, option number a, 10 और 10, total 20 एमिनो एसिट होते हैं, जिसमें 10 और 10 अनावश्यक और आवश्यक आवश्यक एमिनो एसिट की संख्या होती है, चलिए, आगे बढ़ेंगे, हमारे रुधिर दाफ जनित रोगों से किस कार्बनिक पदार्थ का संबंध होता है, option number a, tarcolic acid, b, cholesterol, c, prostaglandin, या फिड़ी, नल हार्मोन, इसका सही answer होगा, इसका सही answer क्या होगा बच्चो, चलिए बताइए, इसका सही answer होगा, cholesterol, सही answer क्या है इसका, cholesterol, ठीक, b, option, सही answer है, चलिए, हीमोग्रोबिन, साइटोक्रोम्स, तथा परहणिम के अड़ों की पूर्फायरिन वला की उत्पती, किसके अड़ों से होती है, option number a, proline, b, valine, या फिड़ी, c, tyrosine, या फिड़ी, glycine, इसका सही answer होगा, बच्चो, option number d, glycine, चलिए, कुशन आगे बढ़ते हैं, न option number a, olic acid, b, linolic acid, c, steric acid, या फिड़ी, linolenic acid, बच्चो, इसका सही answer होगा, option number d, linolenic acid, आगे बढ़ेंगे, विकर का प्रोटीन रहित भाग कहलाता है, option number a, metallo enzyme, b, iso enzyme, c, holo enzyme, या फिड़ी, prosthetic group, विकर का प्रोटीन रहित भाग कहलाता है, इसका सही answer होगा, option number d, prosthetic group, enzyme कारी करते हैं, option number a, sacriere urja को कम करके, b, option number c, sacriere urja को प्रभावित किये बिना, अभुकृया काल को बढ़ाकर, या option number d, sacriere urja को नियमित रख कर, enzyme कारी करते हैं, इसका सही answer होगा, option number a, sacriere urja को कम करके, चलिए आगे देखिए श्रावर के समय यदि एंजाइम सक्री होंगे तो वे किसे नस्ट कर देगे Option number A कोशी का प्रोटीन को या फिर B कोशी का दियने को या फिर C कोशी की अमाइट्रो कॉंडिया को या फिर D कोशी का भित्ती तथा कला को बश्चों इसका सही आंसर होगा कोशिका प्रोटीन को, यानिकि option number A अगला कुशन देकिए, कोई enzyme होता है क्या होता है कोई enzyme सदेव suk protein होता है या कुछ परस्थितिओं में vitamin होता है या फिर protein रहित carbonic यौगिक होता है या निया एक धातू होता है बच्छों उसका सही आंसर होगा option number B कुछ प्रस्थितियों में vitamin होता है चलिए आगे बढ़ेंगे enzyme किस stop पर सरवादिक सक्री होते है 20 degrees Celsius stop पर या फिर 20 से 35 degrees Celsius के बीच के 20 to 20 degrees Celsius stop पर या 20 to 35 degrees Celsius temperature पर या फिर 10 degrees Celsius पर या फिर 60 degrees Celsius पर enzyme किस stop पर सरवादिक सक्री होते है बच्छों उसका सही आंसर होगा option number B जो है क्या है 20 से 20 से 35 degrees Celsius के बीच का जो भाग होता है वो होता है ठीक option number B 20 से 35 degrees Celsius के बीच में enzymes जो होते हैं वो सरवादिक सक्री होते है तो सही आंसर होगा आपका B option बच्चों ये तो थे आपके आज के questions फिर नए वीडियो के साथ और धे सारे questions हम लेका फिर से आपके सामने हाजिर होंगे तब तक के लिए धन्यवाद झाल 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 झाल